Chhattisgarh में विधानसभा चुनाव से पहले Congress पार्टी ने एक बड़ा फेरबदल किया है। छत्तीसगढ़ के स्वास्थ्य मंत्री जो टीएस सिंहदेव थे, उन्हें अब छत्तीसगढ़ का डेप्युटी सीएम बना दिया गया। आज सुबह ही मल्लिकार्जुन खड़गे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, ए आई सी सी की जो बैठक हुई, छत्तीसगढ़ के जो नेता हैं वो वहां पहुंचे हुए थे। बैठक में चुनावी रणनीतियों को लेकर चर्चा हुई, किस तरह से छत्तीसगढ़ में चुनाव होंगे। लेकिन उसके बाद एक जो बड़ा फैसला देर शाम आया है वो वो ये है कि छत्तीसगढ़ में टीएस सिंहदेव को डेप्युटी सीएम के पद पे बैठा दिया गया है। अब छत्तीसगढ़ के डेप्युटी सीएम के रूप में स्वास्थ्य मंत्री जो वर्तमान में है टीएस सिंहदेव, अब वो रहेंगे। मैं उनके बंगले के बाहर खड़ा हूं, देख सकते हैं कि फिलहाल इस बंगले में शांति है, किसी प्रकार से ये कहें कि जश्न नहीं है। हालांकि जो सभी जो मंत्री हैं और जो Congress के जो नेता हैं जो दिल्ली गए हुए थे वो वापस आ रहे हैं, कुछ देर में छत्तीसगढ़ पहुंचेंगे, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भी पहुंच जाएंगे। तो अब तक जो छत्तीसगढ़ की वर्तमान में जो बड़ी खबर है कि ये है कि स्वास्थ्य मंत्री जो छत्तीसगढ़ के थे टीएस सिंहदेव, उनको छत्तीसगढ़ सरकार में अब डेप्युटी सीएम बना दिया गया है। आ, कहीं ना कहीं जो फैसला है, माना जाए कि छत्तीसगढ़ में आगामी इस साल दो हज़ार तेईस में जो विधानसभा के चुनाव हैं, ऐसे में जो लगातार जो बातें सामने आ रही थी कि जिस प्रकार से टीएस सिंहदेव सरगुजा जब में जब संभागीय सम्मेलन हो रहा था उस दौरान भी उन्होंने एक बात कही कि लगातार जो बीजेपी है वो उन, उनके जो नेता हैं वो संपर्क साध रहे हैं, लेकिन हालांकि वो Congress पार्टी छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे। Congress के वो एक कार्यकर्ता के रूप में ही क्यों, लेकिन वो Congress पार्टी के लिए काम करेंगे। उसके बाद जो चीज़ें चल रही थी छत्तीसगढ़ में, ऐसे में ये माना जा रहा है कि टीएस सिंहदेव को डेप्युटी सीएम बना देने से जो संगठन जो में एकजुटता वाली जो बात है वो कहीं ना कहीं देखने को मिलेगी, क्योंकि ऐसा देख ऐसा आमतौर पर ये कहा जा रहा था कि छत्तीसगढ़ में जो Congress है वो उसके अलग अलग गुट गुट बन गए हैं। तो ऐसे में ये जो गुटबाजी ना हो चुनाव से पहले, और उसको इकट्ठा करने के लिए Congress के जो लोग हैं उनको इकट्ठा करने के लिए ये जो महत्वपूर्ण जो पद है वो दिया गया, ऐसा माना जा सकता है। क्योंकि इससे पहले जो संभागीय सम्मेलन हुआ सरगुजा में, वहाँ पे भी सम्मेलन के दौरान जो कहीं ना कहीं जो ढाई ढाई साल की बात जो आती थी उसको लेकर नाराज़गियां देखने को मिलती थी। तो ऐसे में जो हाल फिलहाल में जो फैसला ए आई सी सी ने लिया है डेप्युटी सीएम बनाने का, वो संगठन को एकजुट करने, कार्यकर्ताओं को एकजुट करने, और यहाँ तक कि कुमारी शैलजा ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये बोला था कि छत्तीसगढ़ में चुनाव है और सभी जो नेता हैं वो सब एकजुट होकर इस बार जो चुनाव लड़ेंगे। मतलब ये है साफ तौर पर यह है कि कहीं ना कहीं ये जो बड़ा फैसला लिया गया है ए आई सी सी के द्वारा, वो आगामी चुनाव को देखते हुए जो संगठन में जो अलग अलग जो संगठन में जिस प्रकार से ये माना जा रहा था कि जो अलग फाड़ हो चुका है, दो फाड़ में Congress बढ़ गई, इस तरह की जो चीज़ें सामने आ रही थी, इन सारी चीज़ों को देखते हुए ये जो बड़ा फैसला है वो Congress पार्टी ने लिया है। राजधानी रायपुर से Navbharat Times के लिए रोहित बर्मन।